ज्योति को रात में बुखार चढ़ गया था। दो बार उल्टी भी हुई थी। पास सोए अभय को उसने इस बात की भनक भी नहीं पड़ने दी थी, लेकिन सवेरे वह लाचार थी। वह अभय से बोली, सुनिए, मुझे बुखार है और कमजोरी लग रही है। बंटी को तैयार करके स्कूल भेज देंगे। बस साढ़े सात बजे आती है। अभय हड़बड़ाकर उठा। उसके पास एक घंटे का समय था। सबसे पहले बंटी को जगाया और चाय का पानी चूल्हे पर चढ़ाया। सोचा ज्योति का बुखार ही नाप लूँ। 104 डिग्री बुखार देखकर वह घबरा गया। फौरन ही दो बिस्कुट के साथ बुखार की एक गोली ज्योति को दी। उधर बंटी दोबारा सो गया था। उसे उठाकर एक झापड़ रसीद दिया तो वह रोने लगा। अभय उसे पुचकारने लगा, बेटा रोते नहीं, मम्मी का तबीयत खराब है। आज मैं ही तुम्हें तैयार करूँगा। तुम क्या खा कर जाते हो और टिफिन में क्या ले जाते हो? बंटी था तो छोटा ही, लेकिन मम्मी की बीमारी की बात सुनकर संभल गया। बोला, मम्मी तो कभी टोस्ट बटर देती हैं और कभी आलू का पराठा, लेकिन मम्मी को हुआ क्या है? बुखार हो गया है। अभय बोला, चाय का पानी उबल उबल कर आधा हो गया था। जब तक बंटी तैयार होता, उसे नाश्ता और टिफिन दोनों तैयार करना था। पराठे अभय क्या बनाता, टोस्टर में ब्रेड के स्लाइस लगाकर मक्खन का डिब्बा ढूँढने लगा। पापा मेरे जूते पॉलिश नहीं हैं। कमरे से बंटी की आवाज़ आई। अभय सब छोड़कर जूते में पॉलिश करने लगा। तब तक टोस्ट जल गया। अभय झल्ला गया। जब तक अभय दोबारा टोस्ट बनाकर बंटी को तैयार कर रहा था, बाहर बस का हॉर्न दूसरी बार बज गया। भागते हुए बाहर पहुँचा तो बस जा चुकी थी। अभय रुआंसा हो गया। भाग्य से पड़ोस के वर्मा जी का बच्चा भी लेट हो गया था और वह उसे छोड़ने कार से जा रहे थे। बंटी को भी वर्मा जी के साथ भेजकर अभय ने चैन की सांस ली। इन चक्करों में अभय ने अभी तक चाय भी नहीं पी थी और उसे स्वयं एक घंटे में ऑफिस के लिए निकलना था। ज्योति के लिए डॉक्टर को कंसल्ट भी करना था। कॉलोनी में ही एक डॉक्टर थे, उन्हें घर पर बुला लिया। ज्योति के ऑफिस में छुट्टी की अर्जी भी भेजनी थी। अभय अपना सिर पकड़कर बैठ गया। उसे याद आया कि चार महीने पहले उसकी तबीयत भी खराब हुई थी। उस समय ज्योति ने इतना सब अकेले कैसे किया होगा। कहने को तो ज्योति उसकी अर्धांगिनी थी, लेकिन उसे लग रहा था कि वह ज्योति के बिना शून्य है और ज्योति वास्तव में उसकी पूर्णांगिनी है।
कहानी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही कहानी सुनने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाइए।